Hey what's up guys, welcome back to another video. आज के इस वीडियो में हम लोग दोबारा से अपनी basic electronics की जो सीरीज़ है उसको कंटिन्यू करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में उसका लेक्चर नंबर सिक्स हम लोग देखने वाले हैं। बट uh, सबसे पहले लेक्चर नंबर सिक्स को कंटिन्यू करने से पहले मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि लेक्चर नंबर फाइव में हम लोग ने क्या क्या चीज़ें पढ़ी थी। तो लेक्चर नंबर फाइव में हम लोग ने पढ़ा था about biasing of PN junction diode. मतलब अगर हम लोग पीएन जंक्शन diode को एक बैटरी या फिर एक्सटर्नल करंट के साथ करंट मतलब कनेक्ट कर देते हैं तो वो किस टाइप से रिएक्ट करता है, उसमें क्या प्रोसेसेस होती है, जिसमें हम लोग ने दो टाइप्स देखे थे, एक है forward biasing और reverse biasing. मतलब forward biasing मतलब जो है सीधा सीधा कनेक्शन और reverse biasing मतलब उल्टा उल्टा कनेक्शन। अगर आप लोगों को इसको डिटेल में पढ़ना है तो आप लोग उस वाले वीडियो को जाके देख सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन आई बटन में दे दूंगा। आज के इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग लर्न करेंगे अबाउट zener diode कि zener diode क्या होता है। ये एक न्यू टाइप का ऑफ diode है, पीएन जंक्शन जैसा ही है, बट डिफरेंस क्या है ये भी मैं आप लोग को आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो सेकंड पॉइंट हम लोग लर्न कर रहे होंगे PN junction diode versus Zener diode, मतलब इन दोनों के बीच में थोड़ा सा कंपैरिजन करेंगे बेसिकली कि पीएन जंक्शन diode में क्या होता है और zener diode में क्या होता है, ठीक है। थर्डली हम लोग लर्न करेंगे about forward and reverse biasing, मतलब zener diode में फॉरवर्ड बायस कंडीशन में वो कैसा काम करता है और रिवर्स बायस कंडीशन में वो कैसा काम करता है, इसके ऊपर हम लोग डिटेल में स्टडी कर रहे होंगे। ओके गाइस, अभी हम लोग पढ़ेंगे about why to use Zener diode, मतलब zener diode की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है। मतलब आप लोग को भी एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि यार अगर पीएन जंक्शन diode हमारे पास है तो zener diode की क्या ज़रूरत है। मतलब पीएन जंक्शन तो हम लोग ने स्टडी कर लिया, हमें समझ भी लिया, ठीक है। तो पीएन जंक्शन diode अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है फॉरवर्ड और रिवर्स बायस कंडीशन में, तो हम लोग zener diode को क्यों यूज़ करें। तो गाइज इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ पर एक पीएन जंक्शन diode लिया है। अभी आप लोग बोलोगे कि यार पीएन जंक्शन diode क्यों लिया है अभी zener diode अगर हम लोग स्टडी कर रहे हैं, बट आप लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि पीएन जंक्शन diode में ऐसी क्या कमी है जिसकी वजह से हम लोग zener diode को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैंने एक पीएन जंक्शन diode ले लिया है और यहाँ पर ना मैं पीएन जंक्शन diode में एक गलती करूंगा अभी, और ये जो गलती है वो आप लोग अगर स्पॉट कर ले तो काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक गलती कर दी और ये गलती नहीं एक्चुअली, ये आपको लगेगी गलती है, बट मैं आप लोग को आगे एक्सप्लेनेशन दूंगा। तो यहाँ पर मैंने क्या करा है, जैसे कि आप लोग कर्सर के कर्सर भी देख सकते हो, यहाँ पर मैंने पी टाइप सेमीकंडक्टर में दो इलेक्ट्रॉन्स ले लिए। अभी आप लोग बोलोगे कि यार हम लोगों ने स्टार्टिंग से पढ़ा है कि पी टाइप सेमीकंडक्टर में सिर्फ होल्स प्रेजेंट है और एन टाइप सेमीकंडक्टर में सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो पी टाइप सेमीकंडक्टर्स में इलेक्ट्रॉन्स कैसे आया? तो यहाँ पर देखिए मैंने आप लोगों को एक चीज़ एक्सप्लेन करी थी, मुझे याद नहीं किस लेक्चर में, शायद से मैंने सेकंड लेक्चर में ये चीज़ एक्सप्लेन करी थी, majority and minority charge carriers. मतलब पी टाइप सेमीकंडक्टर में जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं वो है होल्स, और एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स है वो है इलेक्ट्रॉन्स। मतलब ज़्यादातर जो चार्ज कैरियर्स है पी टाइप सेमीकंडक्टर में वो होल्स होते हैं, तो उसको हम लोग मेजॉरिटी बोलते हैं, और एन टाइप सेमीकंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स, तो इसके लिए हम लोग उसको मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स बोलते हैं। बट पी टाइप सेमीकंडक्टर में ऐसे भी कुछ होते हैं जो चार्ज कैरियर्स जो कि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, थोड़े थोड़े होते हैं, आप लोग बोल सकते हो, अ, 10 में से एक निकलता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो, अ, जो है, अ, फ्री इलेक्ट्रॉन्स ले लिए as a minority charge carrier, मतलब कम चार-, चार्ज कैरियर। तो यहाँ पर मैं इसको नेमिंग भी देता था minority charge carrier P, P type semiconductor का। तो गाइस यहाँ पर अभी हम लोग ने पी एन जंक्शन ले लिया, उधर माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी ले लिए। अभी हम लोग इस पी एन जंक्शन diode को एक काम करते हैं, रिवर्स बायस कंडीशन में, अ, इसको कनेक्ट करते हैं। मतलब क्या, पी टाइप सेमीकंडक्टर को हम लोग नेगेटिवली चार्ज, नेगेटिवली टर्मिनल में कनेक्ट करेंगे और एन टाइप सेमीकंडक्टर को पॉजिटिवली टर्मिनल में कनेक्ट करेंगे। बेसिकली उल्टा कनेक्शन करेंगे, ठीक है। अब देखो उल्टा कनेक्शन के थ्रू आप लोगों को पिछले वाले वीडियो में अगर आप लोगों ने देखी है तो आप लोगों को पता होगा ये जो होल्स है जो कि पॉजिटिवली चार्ज है ये अट्रैक्ट होंगे टुवर्ड्स टर्मिनल एंड ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो अट्रैक्ट होंगे टुवर्ड्स, अ, टर्मिनल उसके। मतलब बेसिकली क्या होगा, वो away from the depletion region जाएंगे, इसलिए वजह से डिप्लीजन रीजन की जो विड्थ है वो इंक्रीज हो जाती है। ये मैंने पिछले वाले वीडियो में आप लोग को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। बट अभी क्योंकि ये जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, ये, ये चीज़ फॉलो नहीं करेगा क्योंकि ये नेगेटिवली चार्ज है, इसलिए ये क्या करेगा, इस, अ, डायरेक्शन में अपना जो है मूवमेंट करेगा। जो कि आप लोग को एरो दिख रहा है ना स्क्रीन के ऊपर, उस डायरेक्शन के अंदर अपनी मूवमेंट करेगा। तो यहाँ पर देखिए डिप्लीजन रीजन में न्यूट्रल एटम्स प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है neutral atoms are present in depletion region. अब आप लोग बोलोगे कि ये न्यूट्रल एटम्स कहाँ से आए, क्योंकि आप लोगों ने तो बोला था कि डिप्लीजन रीजन में, अ, जो है चार्ज कैरियर्स रहते ही नहीं है, चार्ज ही नहीं रहता, तो न्यूट्रल एटम्स कहाँ से आए? तो बेसिकली मैंने पिछले वाले वीडियो में भी ये चीज़ एक्सप्लेन करी थी कि, अ, जो नेगेटिवली इमोबाइल एटम्स और पॉजिटिवली इमोबाइल एटम्स प्रेजेंट होते हैं डिप्लीजन रीजन में पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर के, तो जो होल्स है और जो इलेक्ट्रॉन्स है जो कि पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर में प्रेजेंट है, वो अपने अपने इमोबाइल एटम्स को न्यूट्रल एटम्स में कन्वर्ट कर देते हैं। ये मैंने पिछले वाले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था। तो जब ये जो कन्वर्ट कर देते हैं अपने, अ, इमोबाइल एटम्स को न्यूट्रल एटम के अंदर, तो यहाँ पर डिप्लीजन रीजन में न्यूट्रल एटम्स ही, अ, रह जाते हैं। और गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को यहाँ पर एक ग्राफ भी बता देता हूँ, क्योंकि साथ ही साथ हम लोग जो है, अ, इलेक्ट्रिक करंट कैसे फ्लो हो रहा है उसका भी हम लोग अंदाज़ा लेते रहेंगे। तो ध्यान से देखना अभी क्या होगा। पॉजिटिव को हम लोग ने कनेक्ट किया है एन टाइप सेमीकंडक्टर से, नेगेटिव को हम लोग ने कनेक्ट कनेक्ट किया है पी टाइप सेमीकंडक्टर से। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये, अ, अपना मूवमेंट चालू रखेंगे और, अ, अपना करंट जो है फ्लो करेंगे, क्योंकि ये जो है ने-, नेगेटिवली चार्ज है, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज है।
तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इनको रिवर्स बायस कंडीशन में भी ये करंट फ्लो करेगा। बट करंट कितना फ्लो करेगा, नेग्लिजिबल करेगा। नेग्लिजिबल मतलब ना के बराबर है, या फिर आप लोग बोल सकते हो बहुत थोड़ा। तो मैं यहाँ पे ग्राफ में जो है थोड़ा सा यहाँ पर जो है करंट दिखा देता हूँ। अब देखो यहाँ पर अगर मैं इस सर्किट में अपनी जो है 5 वोल्ट की बैटरी है, फॉर एग्जांपल मेरी बैटरी जो मैंने कनेक्ट कर रखी है वो 5 वोल्ट की है, ठीक है। अगर मैं इस सर्किट में 5 वोल्ट की ही बैटरी कनेक्ट करता रहूंगा तो यहाँ पर देखिए जो करंट है उसकी जो मोमेंट है वो जो कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। करंट तो चेंज नहीं होगा क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स की जो नंबर है, जो वैल्यू है वो उतनी ही रहेगी, तो वो आपस में थोड़ा बहुत जो करंट वो फ्लो करते हैं वो फ्लो करते रहेंगे। बट यहाँ पर जो है मैं आप लोग को एक चीज़ और एक्सप्लेन कर दूं, डिप्लीजन रीजन में आप लोगों ने देखा है यहाँ पर एटम्स प्रेजेंट है। अब होगा क्या, अब प्रोसेस होगी क्या, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो टुवर्ड्स डिप्लीजन रीजन जाएंगे, मतलब डिप्लीजन रीजन को पार कर जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जो डिप्लीजन रीजन है इसको पार कर लिए, और यहाँ पर जो एटम्स प्रेजेंट है डिप्लीजन रीजन में उसको साथ वो कंबाइन होंगे, या फिर आप लोग बोल सकते हो बम्बार्ड होंगे। वो आ, क्या होंगे, उसके साथ जो है कंबाइन हो जाएंगे और उसमें से एक इलेक्ट्रॉन्स जो है वो, क्योंकि देखिए फ्री इलेक्ट्रॉन अगर किसी भी एटम के साथ टकरा जाएगा तो वो क्या कर देगा, वो अपना जो कोवेलेंट बॉन्ड है वो तोड़ देगा और इसलिए वो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा। अब देखिए अगर आप लोग ध्यान से देख रहे होंगे ना, दो इलेक्ट्रॉन्स फ्री है इस डिप्लीजन रीजन में, एक तो वो जो कि टकराया है और एक वो जो कि कोवेलेंट बॉन्ड छोड़कर गया है। अभी ये दो इलेक्ट्रॉन्स दूसरे न्यूट्रल एटम के साथ फिर से कोलिजन करेंगे और फिर से जो है और दो इलेक्ट्रॉन्स जो है उसको जो वो जो है कोवेलेंट बॉन्ड छोड़ देंगे। तो ऐसे करते करते ये जो कोलिजन प्रोसेस है वो चालू रहती है। एंड then इसके वजह से होता क्या है, कोलिजन प्रोसेस स्टार्ट होने की वजह से जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो बढ़ जाते हैं और इस कोलिजन प्रोसेस के कारण डिप्लीजन रीजन में ये कोलिजन प्रोसेस होती रहती है एक दूसरे के एटम के साथ, और इसीलिए पीएन जंक्शन जो है वो हीट हो जाता है, ये जो diode है वो हीट हो जाता है और एक पॉइंट ऐसा आता है कि इसके ऊपर इतना लोड आ जाता है कि ये जो है जल जाता है, ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। अब देखो गाइज यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप लोग ग्राफ में देख सकते हो अचानक से जो करंट है वो इंक्रीज हो गया है। करंट क्यों इंक्रीज होगा, क्योंकि जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे के साथ कोलाइड होंगे, मतलब एटम्स के साथ कोलाइड होंगे, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा से ज़्यादा फ्री हो जाएंगे, मतलब जो कोवेलेंट बॉन्ड में प्रेजेंट है इलेक्ट्रॉन्स वो और फ्री होते जाएंगे। और आपको पता ही है फ्री इलेक्ट्रॉन्स जितने ज़्यादा होंगे जो कंडक्टिविटी है वो इतनी ज़्यादा होगी और करंट उतना ज़्यादा होगा। तो वोल्टेज तो यहाँ पर जो कॉन्स्टेंट ही रहेगा, बट करंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप लोग गौर करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ग्राफ में एक पॉइंट बन के आ रहा है जिधर जो करंट है वो अचानक से इंक्रीज हो गया है। तो इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, breakdown voltage, क्योंकि यहाँ पे जो वोल्टेज है उसका ब्रेकडाउन हो रहा है। इसके कारण जब करंट एकदम से इंक्रीज हो जाता है ब्रेकडाउन के कारण, तो ये जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, breakdown voltage बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक यहाँ पर स्टेटमेंट बनाई है, due to this high number of electrons heat is generated and PN junction gets destroy. और इसी के कारण हम लोगों को zener diode की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इसमें होता क्या है कि पीएन जंक्शन diode में जब हम लोग रिवर्स बायस कंडीशन में उसको कनेक्ट कर देते हैं तब ये करंट तो फ्लो नहीं करता, बट अगर हम लोग अपने वोल्टेज को इंक्रीज कर दे, बड़ी बैटरी कनेक्ट कर दे, मतलब पाँच वोल्ट की है तो दस वोल्ट की अगर कनेक्ट कर दे, तो इससे होता क्या है, पीएन जंक्शन diode के ऊपर लोड आता है और इसके कारण जो पीएन जंक्शन diode है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और इसी की वजह से हम लोग को zener diode की जरूरत पड़ती है। तो I hope आप लोग को जो zener diode का यूज है वो समझ में आ चुका होगा। ओके गाइस, यहाँ पर हम लोग अभी zener diode के पढ़ेंगे डिटेल में। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं, Zener diode is a special purpose PN junction diode. तो अगर मैं आप लोग को बताऊं ना, diode भी दो टाइप्स के होते हैं, एक है सिंपल diode और एक है स्पेशल diode. जो सिंपल diode होता है वो बेसिकली सिंपल पर्पस diode होता है, जो कि diode का प्रिंसिपल होता है उसी तरीके से वर्क करता है। मतलब फॉरवर्ड बायस कंडीशन में तो अच्छी तरीके से वर्क करेगा, रिवर्स बायस कंडीशन में वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं करता। बट zener diode ऐसा नहीं है, फॉरवर्ड बायस कंडीशन में वो तो अच्छा वर्क कर ही कर देता है, रिवर्स बायस कंडीशन में वो अच्छा वर्क नहीं करता। बट अगर एक सर्टन वोल्टेज के ऊपर उसको करंट दिया जाए, मतलब वोल्टेज दिया जाए एक बैटरी से, तो वो वर्क कर जाता है। तो यही खासियत है zener diode की। सेकंड पॉइंट के ऊपर चलते हैं, its construction is similar to the PN junction diode. मतलब zener diode की जो कंस्ट्रक्शन है वो बेसिकली सिमिलर है, लगभग सेम ही है पीएन जंक्शन diode की, मतलब पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर दोनों डायोड्स में होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं, it is design to operate in Zener breakdown voltage. जैसे कि आप लोगों ने उस ग्राफ में देखा होगा, एक breakdown voltage था जिसके अंदर जो है पीएन जंक्शन diode सर्वाइव नहीं कर पाया, बट zener diode सर्वाइव कर जाता है। तो इसलिए बोला जाता है कि जेनर ब्रेकडाउन रीजन में zener diode यूज करा जाता है। तो Zener diode acts like normal PN junction diode under forward bias condition. तो मैंने आपको बता रखा है basically Zener diode PN junction का भाई ही है। पीएन जंक्शन diode जैसे फॉरवर्ड बायस कंडीशन में वर्क करता है वैसे ही zener diode करता है, उसमें कुछ डिफरेंस नहीं है, बट रिवर्स बायस कंडीशन में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है दोनों के बीच में। बात करें अगर zener diode के डायग्राम की तरफ, मतलब सिंबल की तरफ, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सेम जो है पीएन जंक्शन diode जैसा ही है, बट थोड़ा सा डिफरेंस आप लोग देख सकते हो। जो लाइन है, जो कि ट्रायंगल के बाद में जो लाइन है वहाँ पर ऑपोजिट डायरेक्शन में एरोस प्रेजेंट है, और एनोड और कैथोड भी आप लोग देख सकते हो, याद कर लेना इस डायग्राम को, ठीक है। ये बहुत सारे सर्किट्स में आगे यूज होने वाला है। तो गाइस नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं, it is the two terminal device and the terminals are anode and cathode. जैसे कि आपको बताया हर एक diode में दो टर्मिनल्स होते हैं, एनोड और कैथोड, इसमें भी दो टर्मिनल प्रेजेंट है। The arrowhead in the symbol points towards the direction of the current flows through the Zener diode. It is in forward bias. मतलब जो फॉरवर्ड बायस कंडीशन में जब diode होगा, मतलब पॉजिटिव टू पॉजिटिव और नेगेटिव टू नेगेटिव, मतलब एनोड टू पॉजिटिव और कैथोड टू नेगेटिव, तो ये जो एरो हेड जो ट्रायंगल आप लोग देख सकते हो, जो एरो हेड पोजीशन है उस डायरेक्शन में जो करंट है वो फ्लो होगा। ओके गाइस, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर चलते हैं, forward biasing in Zener diode. मतलब अगर हम लोग zener diode को फॉरवर्ड बायस कंडीशन में अगर कनेक्ट कर दें, मतलब एनोड टू मतलब पॉजिटिव टू पॉजिटिव और नेगेटिव टू नेगेटिव, तो क्या होता है? तो यहाँ पर देखिए बेसिकली इसका जो डायग्राम है वो कुछ इस टाइप से। यहाँ पर आप अगर आप लोग ध्यान से देखें तो इस diode के बीच में मैंने एक रेजिस्टर्स को कनेक्ट किया है। इस ये जो जिगजैग लाइन है, जहाँ पर भी जिगजैग लाइन आती है आप लोगों को याद रखना है कि electronics में उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं। रेजिस्टेंस बेसिकली उसके लिए यूज़ करा जाता है कि वो करंट का जो फ्लो है उसको अपोज करता है या फिर रोकता है। तो यहाँ पर जो है इसका हम लोग यूज़ करते हैं जब हम लोग zener diode के सर्किट को यूज़ कर रहे होते हैं। और ये इसलिए यूज़ करते हैं कि zener diode में जो करंट आता है वो एक जैसा है और वो जो है स्टेबल है, इसलिए जो आरएल है मतलब जो लोड रजिस्टर है या फिर आप लोग बोल सकते हो रजिस्टर है, इसका इस्तेमाल करना करा जाता है इस सर्किट में बेसिकली। अभी अगर forward biasing की बात करें zener diode, तो आप लोग को पता ही है पीएन जंक्शन diode में जैसे ही forward biasing होती है वैसे ही zener diode में भी होती है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर आ, मैं एक ग्राफ भी बना देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो है if और वीएफ, मतलब जो वोल्टेज फॉरवर्ड है और करंट फॉरवर्ड है उसका जो ग्राफ है, और थोड़ा थोड़ा करंट फ्लो होता है और बाद में जो है करंट और वोल्टेज की जो वैल्यू है वो स्टेबल हो जाती है। बेसिकली यही डायग्राम है forward biasing का, इसमें कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये forward biasing हम लोग ने पढ़ी है पीएन जंक्शन diode में, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पर, एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर छोटा सा ये भी आता है जो कि आप लोग को पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए एक कट इन वोल्टेज नाम की चीज़ होती है, मतलब जहाँ से जो वोल्टेज, जो करंट है और जो वोल्टेज है वो स्टेबल होना स्टार्ट हो जाते हैं या फिर जो उठ, उठते हैं उसका ग्राफ, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कट इन वोल्टेज बोलते हैं। I hope आप लोग को ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। एक पॉइंट है यहाँ पर, when the anode of the Zener diode is connected to the positive terminal of the battery and the cathode is connected to the negative terminal of the battery, then the Zener diode is said to be forward biased. मतलब अगर हम लोग एनोड का, zener diode का जो एनोड टर्मिनल है वो पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करें और जो कैथोड टर्मिनल है उसको हम लोग नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करें तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, forward biasing कंडीशन बोलते हैं zener diode की। तो गाइस forward biasing में ज़्यादा कुछ नहीं, इतना ही है क्योंकि forward biasing सेम है as PN junction diode. Next के ऊपर चलते हैं हम लोग, reverse biasing in Zener diode. और ये टॉपिक थोड़ा सा बड़ा हो सकता है क्योंकि इसमें कुछ नई चीज़ें हैं पीएन जंक्शन diode के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पीएन जंक्शन diode लिया है, नहीं मैंने एक zener diode लिया है क्योंकि आप लोग को लग रहा होगा कि एक पीएन जंक्शन diode है, नहीं एक zener diode है। बट आप लोग कैसे पहचानोगे कि कौन सा पीएन जंक्शन है और कौन सा जेनर है? तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो उस डायग्राम के कंपैरिजन में, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रॉन्स और जो होल्स है उसकी जो संख्या है वो ज़्यादा है। zener diode एक डोपिंग कंसंट्रेशन में उसकी ज़्यादा होती है, मतलब होल्स और इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है जो पी और एन टाइप सेमीकंडक्टर में वो ज़्यादा होती है as compare to P N junction diode. और क्योंकि यहाँ पर जो होल्स है और ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ज़्यादा होते हैं, इसके वजह से जो डिप्लीजन रीजन की जो विड्थ है वो भी कम हो जाती है as compare to P N junction diode. अब गाइज यहाँ पर जो है मैंने आ, कुछ charge carriers, minority charge carriers ले लिए हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो इलेक्ट्रॉन्स है जो प्रेजेंट है माइनॉरिटी चार्ज कैरियर वो मैंने ले लिया है same as a P N junction diode, और इसको मैंने क्या कर दिया है रिवर्स बायस कंडीशन में कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिए क्या होगा, ये जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है ना ये क्या होंगे, from P side to N side travel करेंगे टुवर्ड्स द जंक्शन, या फिर आप लोग बोल सकते हो टुवर्ड्स द डिप्लीजन रीजन। और एक बार ये ट्रैवल कर देंगे तो यहाँ पर देखिए डिप्लीजन रीजन के पास जाएंगे, और यहाँ पर डिप्लीजन रीजन में क्या है, न्यूट्रल एटम्स आर प्रेजेंट. जैसे कि आपको पता ही है पी टाइप सेमीकंडक्टर में भी न्यूट्रल एटम्स प्रेजेंट होते हैं और जो zener diode है उसमें भी न्यूट्रल एटम्स प्रेजेंट होते हैं। तो होता क्या है, जब ये जो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बीच में आ जाते हैं, मतलब डिप्लीजन रीजन के बीच में आ जाते हैं, बेसिकली होता क्या है, इसके अंदर जो एटम्स प्रेजेंट होते हैं उनके साथ ये बम्बार्ड नहीं करता, या फिर आप लोग बोल सकते हो उनके साथ ये हिट नहीं करता। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक सेंटेंस बोलना चाहता हूँ जो कि आप लोगों को शॉक कर सकता है। मैं अगर कहूँ कि ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो इधर प्रेजेंट जो न्यूट्रल एटम्स है उसके साथ जो है हिट नहीं करेगा, तो तो आप लोग बोलोगे कि यार ये कैसा है लॉजिक है, क्योंकि पीएन जंक्शन diode में तो वो हिट कर रहे थे, तो zener diode में क्यों हिट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोग को एक रीज़न बताता हूँ कि क्योंकि zener diode का जो डिप्लीजन रीजन है वो कम है, यहाँ पर जो न्यूट्रल एटम्स है उसके साथ बम्बार्ड या फिर उसके साथ हिट करने का जो जो जगह है वो उसको नहीं मिल पाएगी, और इसके वजह से जो बम्बार्डिंग का जो रेट है ना वो कम हो जाएगा। मतलब बेसिकली वो उसको हिट करने के जो चांसेस है वो कम हो जाएंगे zener diode के कंडीशन में। और क्योंकि यहाँ पर जो है zener diode में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो न्यूट्रल एटम के साथ हिट नहीं करेंगे, ना ही हीट जनरेट होगी और ना ही ये जो zener diode है वो डिस्ट्रॉय होगा। अब देखो यहाँ पर भी मैंने जो है ग्राफ आप लोग के लिए ड्रॉ कर दिया है, यहाँ पर मैंने breakdown voltage, सारी चीज़ें उसी तरीके से जैसे पीएन जंक्शन diode की थी उसी तरीके से सारी चीज़ें हैं। बट अगर आप लोग मुझसे पूछोगे कि zener diode और पीएन जंक्शन diode में फ़र्क क्या है, क्या कहना चाहते हो, तो मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ, दोनों सेम है। पीएन जंक्शन diode और zener diode सेम वर्क करते हैं, forward biasing में तो सेम ही वर्क करते हैं, बट reverse biasing में भी सेम वर्क करते हैं। बट इनके अंदर डिफरेंस ये है कि पीएन जंक्शन है वो रिवर्स बायस कंडीशन में वो हीट हो जाता है और डिस्ट्रॉय हो जाता है, और zener diode जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं होता। और डिस्ट्रॉय क्यों नहीं होता? क्योंकि डिप्लीजन रीजन की जो विड्थ है वो बेसिकली कम होती है और वो अच्छी तरीके से उसके साथ हिट नहीं कर पाता, और इसीलिए जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्री नहीं हो पाते, जो कोवेलेंट बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्री नहीं हो पाते, और इसके वजह से हीटिंग का जो प्रोसेस है वो कैरी ऑन नहीं हो पाता और ये zener diode अच्छी तरीके से वर्क करता है। ओके गाइस, यहाँ पर अभी हम लोग ने zener diode को यहाँ पर हम लोग ने reverse biasing समझ ली है इन डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर। अभी हम लोग जो है थोड़ा वर्डिंग स्ट्रक्चर में इस चीज़ को समझेंगे। तो यहाँ पर देखिए reverse biasing का मैंने एक जो है डायग्राम ले लिया है बेसिकली, जो आ, मतलब forward biasing जैसा ही है, बट इसको जो diode है बस उल्टा कर दो तो वो reverse biasing हो जाता है। आपको तो ट्रिक पता ही है बेसिकली। तो यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट पॉइंट आएगा वो वही आएगा, व्हेन द कैथोड. अभी देखो यहाँ पर एनोड नहीं है, वहाँ पे वहाँ पे एनोड था, forward biasing में एनोड था, इसमें कैथोड है। When the cathode of the Zener diode is connected to the positive of the battery and the anode is connected to the negative terminal of the battery, then the Zener diode is said to be reverse bias. मतलब उल्टा कनेक्शन बेसिकली, कैथोड कनेक्ट कर दिया पॉजिटिव से, एनोड कनेक्ट कर दिया नेगेटिव से, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्स बायस्ड कंडीशन बोलते हैं zener diode की। अगले पॉइंट के ऊपर चलते हैं। As we increase the reverse voltage initially small amount of current will flow. मतलब मतलब क्या है बेसिकली, अगर हम लोग रिवर्स वोल्टेज को, अभी देखो यहाँ पर रिवर्स वोल्टेज ना, ये चीज़ आप लोगों को समझनी इंपॉर्टेंट है। रिवर्स वोल्टेज मतलब ये नहीं कि यार मैंने कुछ अलग ही टाइप का वोल्टेज यहाँ पर अप्लाई कर दिया। रिवर्स वोल्टेज मतलब बेसिकली जो टर्मिनल है बस उनको चेंज कर दिए, ठीक है। तो जैसे जैसे हम लोग रिवर्स वोल्टेज को जो है इंक्रीज करते जाएंगे थोड़ा करंट फ्लो होगा, और ये करंट फ्लो क्यों होगा? This current flows due to the thermally generated minority charge. मतलब जो पी टाइप सेमीकंडक्टर में जो कम चार्जेस है ना, माइनॉरिटी चार्ज जो इलेक्ट्रॉन्स है, उसके कारण ये जो करंट है वो फ्लो होगा या फिर करंट जो है जनरेट होगा। At a certain value of reverse voltage the reverse current will decrease suddenly. मतलब ऐसी एक वैल्यू आएगी, सर्टन वैल्यू आएगी रिवर्स वोल्टेज की, जहां पर जो करंट है वो डिक्रीज हो जाएगा suddenly. And this breakdown voltage is called as Zener breakdown voltage which is denoted by V Z. मतलब ये जो ब्रेकडाउन हुआ है वोल्टेज का, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, जेनर breakdown voltage बोलते हैं। और वो किससे डिनोट होता है, वी जेड से, क्योंकि वी है मतलब वोल्टेज और जेड है मतलब जेनर। तो I hope आप लोगों को ये जो reverse biasing का पूरा कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ चुका होगा और पूरी सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होगी। अगर आप लोग को ये सारे नोट्स चाहिए तो आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन वाले बॉक्स से इसको हटा सकते हो बेसिकली, ठीक है। वहाँ से आप लोगों को ये सारे नोट्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाने में मोटिवेशन मिल पाए। सो मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में। So peace out.